श्रीकरणपुर विधानसभा चुनावों की मतगणना की तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कॉलेज में मतगणना सुबह 8 बजे से जारी है। सातवें राउंड की मतगणना में 2973 वोटों से रुपिंदर सिंह कुन्नर आगे चल रहे हैं और सुरेंद्रपाल टीटी को अब तक 34,832 वोट मिल चुके हैं। तो रुपिंदर सिंह कुन्नर को अब तक इस सातवें राउंड की वोटिंग में 37,795 वोट मिले हैं। तो कांटे की टक्कर जारी है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कॉलेज में मतगणना जारी है। सातवें राउंड की मतगणना। राजस्थान की 199 विधानसभा सीटों पर चुनाव हो चुके थे विधानसभा के 25 नवंबर को, लेकिन गुरमीत सिंह कुन्नर का निधन होने के बाद श्रीकरणपुर के, क्योंकि कांग्रेस के प्रत्याशी वो थे, उस समय विधायक थे, ऐसे में चुनावों को स्थगित किया गया था। 5 जनवरी उसके लिए तारीख मुकर्रर की गई और उसके बाद 8 तारीख यानी कि आज मतगणना का दिन है। सुबह 8 बजे सबसे पहले पोस्टल बैलेट्स की मतगणना शुरू हुई और 8:30 बजने के बाद ईवीएम की मतगणना शुरू हो गई। सातवें राउंड की मतगणना का अपडेट आपको दे देते हैं। अभी 2973 वोटों से कांग्रेस के रुपिंदर सिंह कुन्नर, जो कि गुरमीत कुन्नर के बेटे हैं, कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, वो आगे चल रहे हैं और surendrapal singh tt Bharatiya Janata party के प्रत्याशी, पूर्व मंत्री और वर्तमान में भी राज्य मंत्री बनाए गए हैं। ऐसे में देखना ये महत्वपूर्ण होगा कि कांटे की टक्कर किस तरह से आगे बढ़ती हुई नतीजों के तौर पर किसके नाम के साथ आगे आती है। 2973 2973 वोटों के साथ आगे चल रहे हैं रुपिंदर सिंह कुन्नर। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, हर एक अपडेट भी first india के जरिए। 7 राउंड की वोटिंग, माफ कीजिएगा मतगणना कंप्लीट हो चुकी है और मतगणना 7वें राउंड की होने के पश्चात अभी जो जानकारी सामने आ रही है वो नेक टू नेक लग रही है। हालांकि 2973 वोट्स के साथ में रुपिंदर सिंह कुन्नर अभी आगे चल रहे हैं। तृप्ति हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तृप्ति, 7 राउंड की मतगणना कंप्लीट हो गई है और अभी जानकारी आपने दी थी कि रुपिंदर सिंह कुन्नर 2973 वोटों से आगे चल रहे हैं। क्या ये वोट प्रतिशत बढ़ पाएगा? क्या जो अंतर है वो बढ़ेगा या फिर एक बार फिर से नेक टू नेक हो जाएगा गुरमीत, माफ कीजिएगा रुपिंदर सिंह कुन्नर और surendrapal singh tt के बीच?
जयंती, मैं आपको बता दूं कि 8th round की काउंटिंग जो है वो हो चुकी है। 8वां राउंड जो है वो समाप्त हो चुका है और उसका रिजल्ट ये है कि 3283 वोटों से जो है रुपिंदर सिंह कुन्नर आगे निकल रहे हैं। रुपिंदर सिंह कुन्नर उर्फ रूबी जो यहाँ पर कांग्रेस के प्रत्याशी हैं वो आगे निकल रहे हैं और लगातार इस तरीके की बढ़त रखना अपने आप में बड़ी बात है कि स्टार्टिंग का अगर पहला रुझान, पहला राउंड हम छोड़ दें तो उसके बाद से लगातार 7 राउंड से कांग्रेस जो है वो बढ़त बनाए हुए है। मैं आपको बता दूं कि surendrapal singh tt यहाँ पे 39,551 वोट्स उनको मिले हैं। उसके अलावा रुपिंदर सिंह कुन्नर की अगर मैं बात करूं तो अभी लेटेस्ट अपडेट ये है कि 42,834
जी।
42,000 वोटों से वो आगे, मतलब लगभग ये जो आंकड़ा है वो अपने आप में बहुत बड़ा हो जाता है और ये कहीं ना कहीं उस तस्वीर के करीब हमें लेके जा रहा है जो कि थोड़ी देर में साफ हो जाएगी कि श्री karanpur vidhansabha सीट आखिर किसने जीती है।
हम्म
क्या कांग्रेस जितनी बढ़त आगे बढ़ाए हुए है, अगर पहले राउंड को हम छोड़ दें तो लगातार 7 राउंड में डबल, मतलब कह सकते हैं कि पहले 320, फिर 630, उसके बाद में 1046, मतलब इस तरीके की बढ़त जो है कांग्रेस ने वो लगातार अपने राउंड में बरकरार रखी है।
हम्म
और ये जो बढ़त है वो कांग्रेस कार्यकर्ताओं को उम्मीद दे रही है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस जो अपनी जीत की ओर बढ़ती जा रही है और भाजपा के लिए कहीं ना कहीं एक निराशा की बात है कि ये जो बात लगातार कही जा रही थी कि भाजपा अपनी जीत को लेकर आश्वस्त है श्रीकरणपुर में, ये जो आंकड़े हैं, ये जो नंबर्स अभी आगे आ रहा है, इससे कहीं ना कहीं भाजपा में निराशा फैली हुई है कि लगातार 7 राउंड से वो कांग्रेस से बढ़त नहीं बना पाई है, इनफैक्ट इक्वल नंबर्स पर भी नहीं पहुंच पाई है और कांग्रेस जो है वो लगातार आगे बढ़ती जा रही है अपने नंबर्स को डबल करते हुए।
हम्म
और कुछ देर और कह सकता है 8 राउंड हो चुके हैं और कुछ राउंड और उसके बाद में तस्वीर साफ हो जाएगी कि यहाँ पर रुपिंदर सिंह कुन्नर उर्फ रूबी है कांग्रेस से जो कि जीतने वाले हैं, या फिर surendrapal singh tt, जिस पर भाजपा ने लगातार भरोसा जताया, एक राज्य मंत्री पद उन्हें दिया, कृषि कह सकते हैं कृषि, इंदिरा नहर सिंचाई योजना, ये सारी जो पद थे जो एक कह सकते हैं उन्हें जिम्मेदारी थी जिसको लेकर उन्होंने कहा था गौरवान्वित महसूस करते हैं, सम्मानित महसूस करते हैं अगर उन पर पार्टी इस तरीके का भरोसा जताती है तो।
हम्म
लेकिन अब जो ये तस्वीर है वो कहीं ना कहीं अलग नजर आ रही है।
हम्म
जो एक सहानुभूति, एक इमोशनल कार्ड जो कांग्रेस की तरफ से खेला गया था, कहीं ना कहीं अभी तक के राउंड्स में तो सफल होता नजर आ रहा है। लग रहा है कि जिस तरीके से कांग्रेस ने गुरमीत सिंह कुन्नर के बेटे को टिकट दिया था उनके देहांत के बाद, तो कहीं ना कहीं जो ये कार्ड था कांग्रेस का, जो ये उनकी कह सकते हैं रणनीति थी, स्ट्रैटेजी थी, वो कहीं ना कहीं काम आई है।
हम्म हम्म हम्म
एक इमोशनल, एक सहानुभूति जो लोगों की गुरमीत सिंह कुन्नर के साथ थी।
तृप्ति, एक बार फिर से दर्शकों को बता दीजिए, क्योंकि 8वें राउंड की मतगणना कंप्लीट हो गई है, एग्जैक्ट कितना अंतर है अभी रुपिंदर सिंह कुन्नर और सुरेंद्र सिंह टीटी के बीच में?
2000, वो माफ कीजिएगा, 3283 वोटों का जो अंतर है वो अभी नजर आ रहा है।
जी।
रुपिंदर सिंह कुन्नर जो है वो 3283 वोटों से भी आगे चल रहे हैं और 8th round की जो ये काउंटिंग है वो कंप्लीट हुई है।
हम्म
8वां राउंड जो है वो समाप्त हुआ है।
जी।
थोड़ी देर में 9th round, फिर 10th, हमें धीरे धीरे जो काउंटिंग्स पता चल रही है, हमें जिस तरीके से आंकड़े पता चल रहे हैं उसी तरीके से हम दर्शकों को भी अपडेट करते जा रहे हैं कि श्री करणपुर के चुनाव में आज क्या कुछ मोड़ आने वाला है, जो रिजल्ट है उसमें क्या कुछ तस्वीरें साफ होने वाली है। और महज कुछ देर, कुछ कह सकते हैं 1 से 2 घंटे, और उसके बाद में तस्वीर साफ हो जाएगी कि यहाँ की सत्ता आखिर किसके हाथ में।
हम्म
जी जयती।
बिल्कुल तृप्ति, आप ठीक कह रहे हैं क्योंकि प्रतिष्ठा का चुनाव है। तृप्ति, सुबह में जब पहले दूसरे राउंड की वोट जो मतगणना है वो कंप्लीट हो गई थी तो तस्वीर इससे इतर थी, लेकिन अब 11 बजने के साथ साथ तस्वीरें काफी हद तक कहा जा सकता है कि स्पष्ट होती हुई नजर आ रही है। लेकिन तृप्ति, इसमें एक फैक्टर है क्योंकि आपने कहा कि सहानुभूति कार्ड या फिर इमोशनल कार्ड जो होता है, इस तरह के उपचुनावों में जब गुरमीत सिंह कुन्नर के निधन के बाद उनकी सीट रिक्त हुई थी तो रुपिंदर सिंह कुन्नर लगातार लोगों के बीच पहुंचे थे और उस समय जब पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने उनके नाम का ऐलान भी अनौपचारिक तौर पर कर दिया था एक सभा में, उन्होंने कहा था कि वही होंगे प्रत्याशी। आप तत्कालीन समय से लेकर अब तक लगातार लोगों के बीच में भी रहे। हालांकि surendrapal singh tt का भी एक अपना ओहदा रहा, उन्होंने भी लोगों के बीच पहुंचकर लगातार कोशिश की। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा भी पहुंचे पहली बार मुख्यमंत्री बनने के बाद में। तमाम सारी चीजों में एक सियासी जो ताकत है उसकी जोर आजमाइश तो नजर आई ही तृप्ति, इस karanpur vidhansabha चुनावों में भी।
बिल्कुल जयती, आपने सही कहा कि ये जो चुनाव है दोनों ही पार्टियों के लिए बेहद खास रहा। बेशक सरकार भाजपा की बन चुकी हो, लेकिन दमखम दिखाने में किसी भी पार्टी ने यहाँ पर कमी नहीं रखी। जहां पर एक सहानुभूति को लेकर लगातार प्रचार प्रसार जो है गुरमीत सिंह कुन्नर के नाम पर यहाँ पर किया गया, और जो बैनर्स हैं, बोर्ड्स हैं, उन पर भी आपको इसकी छाप नजर आई होगी कि जब यहाँ पर प्रचार प्रसार लगातार हो रहा था तो गुरमीत सिंह कुन्नर के नाम पर एक सहानुभूति, एक इमोशनल कार्ड जो है यहाँ पर कांग्रेस की ओर से खेला गया था।
हम्म
और रुपिंदर सिंह कुन्नर को कह सकते हैं कैंडिडेट बनाना, उसे यहाँ पर कांग्रेस की टिकट देना, वो सबसे बड़ी एक रणनीति थी कांग्रेस की, और कहीं ना कहीं वो सफल होती हुई भी नजर आ रही है जयती।
हम्म
लेकिन भाजपा की अगर मैं बात करूं तो भाजपा ने भी यहाँ पर कोई कमी नहीं छोड़ी थी, ना प्रचार प्रसार में, ना यहाँ पर दौरे करने में, ना लोगों से बातचीत करने में।
हम्म
आपको हम बता ही रहे थे कि लगातार बड़े से बड़े मंत्री, केंद्रीय मंत्री ने यहाँ पर श्री करणपुर में दौरा किया, सीएम खुद यहाँ पर आए, लोगों को आश्वस्त कर कर गए कि कौन से ऐसे मुद्दे यहाँ पर हैं जो लोगों को परेशान कर रहे हैं, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिन पर उन्हें उम्मीदें हैं कि आगे जो पार्टी आए, आगे जो विधायक आए वो काम करे।
जी हम्म हम्म
और जनता से जब वो मुद्दे सुने तो उन पर आश्वासन उन्हें देकर गए कि हाँ, ये जो आपके मुद्दे हैं ये सारे ही हल होंगे। तो ये जो सीट रही है बेहद खास, बेहद रोचक सीट जो है वो नजर आई।
हम्म
लेकिन कहीं ना कहीं ये नजर आ रहा है कि जिस तरीके से भाजपा ने अपना कार्ड खेला कि टीटी को पहले ही मंत्री बना दिया, विधायकी जीतने का इंतजार नहीं किया, तो इसको लेकर अभी तक के जो आंकड़े आ रहे हैं वो ये दिखाते हैं कि ये जो चीज़ है जनता को शायद अभी तक जो आंकड़े हैं वो दिखा रहे हैं कि लुभा नहीं पाई है।
हम्म
जो ये चीज़ है, रोचक तथ्य यही है कि अभी तक ऐसा ही लग रहा है कि जितनी भी कार्ड्स यहाँ पर भाजपा ने खेले, सोचा कि शायद ऐसा करने से जनता जो है वो भाजपा का साथ देगी, क्योंकि जो टीटी है वो कृषि मंत्री रह चुके हैं और जमीन से जुड़े हुए इंसान है और उनको वही विभाग दिया गया जिसको लेकर यहाँ की जनता ने शिकायतें की थी, जिसको लेकर यहाँ की जनता त्रस्त थी, वही सारे विभाग जो है टीटी को दिए।
हम्म हम्म
लेकिन ये चीज शायद जनता को नहीं लुभा पाई है। अभी तक के जो राउंड्स हुए हैं, जितने आंकड़े सामने आए उनसे तो यही सामने आता है कि कांग्रेस अपने सहानुभूति कार्ड से फिलहाल आगे चल रही है और भाजपा अभी निराशा में है और पीछे चल रही है।
हम्म
अभी ये देखना होगा कि जो ये गैप है क्या भाजपा कवर कर पाती है या कांग्रेस इसी बढ़त के साथ में अपने आगे के राउंड्स में चलती है।
हम्म
और कुछ घंटे, महज 1 या 2 घंटे का समय, और उसके बाद में पता चल जाएगा कि आखिर यहाँ पे की सत्ता किसके हाथ में है, कांग्रेस जीत पाई या भाजपा, और वो तस्वीर कुछ ही देर में साफ हो जाएगी।
हम्म।
जी जयती।
अच्छा तृप्ति, 9वें राउंड की मतगणना शुरू हो गई है क्या? उसको लेकर के अपडेट, क्योंकि 8 राउंड की क्लैरिटी तो आपने दी, 9th round अभी शुरू हो गया है क्या मतगणना का?
बिल्कुल जयती, 9th round की जो काउंटिंग है वो हो रही है और अभी आपको महज कुछ देर में 9th round की काउंटिंग का जो आंकड़ा है वो भी हम बता देंगे। लेकिन फिलहाल 8th round की काउंटिंग जो हम लगातार अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि 3283 वोटों से यहाँ पर रुपिंदर सिंह कुन्नर आगे चल रहे हैं और महज एक राउंड में नहीं, पिछले 7 राउंड से लगातार रुपिंदर सिंह कुन्नर उर्फ रूबी जो है वो आगे चल रहे हैं और कांग्रेस बढ़त बनाए हुए है।
हम्म हम्म
जो बढ़त थी मैं बताऊं जयती, वो 160 वोटों से शुरू हुई, फिर 380 पर पहुंची, उसके बाद में 630 का आंकड़ा यहां पर आ, 1083 का आंकड़ा यहां पर आ।
हम्म हम्म
लगातार कह सकते हैं अपने जो नंबर हैं, जो गैप है बीजेपी और कांग्रेस के बीच का, उसको डबल करते हुए कांग्रेस आगे जा रही है।
हम्म।
तो अगर इसी तरीके का क्रम रहा, इसी तरीके का उनका
तृप्ति, आपको रोकना चाहेंगे, एक अपडेट दर्शकों को दे देते हैं और लगातार आप नजर बनाए रखिए, अपडेट आपसे भी लेंगे। दरअसल श्रीकरणपुर चुनाव की बात यहां पर कर रहे हैं, पहला राउंड हुआ और एक राउंड को छोड़कर मंत्री जी लगातार पीछे चल रहे हैं। 10वें राउंड के बाद की स्थिति, कांग्रेस के रुपिंदर सिंह कुन्नर करीब 5000 वोटों से आगे। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं क्योंकि 8 राउंड की जानकारी सहयोगी तृप्ति दे रही थी और उसके बाद में 9वां राउंड, 10वां राउंड और अभी जो जानकारी मिल रही है वो यही मिल रही है सूत्रों के हवाले से। हालांकि इसको लेकर के अपडेट भी आप तक पहुंचाएंगे कि कांग्रेस के रुपिंदर सिंह कुन्नर करीब 5000 वोटों से आगे हैं। अब बहुत ज्यादा राउंड इसमें रह नहीं गए बाकी और 5000 वोटों के अंतर को कवर करना फिलहाल क्या मुमकिन साबित होगा ये देखना होगा। लेकिन अभी की जो स्थिति है, सुबह में एक राउंड की वोटिंग के बाद में surendrapal singh tt जो कि राज्य मंत्री हैं वर्तमान सरकार में भारतीय जनता पार्टी की, वो पीछे चल रहे हैं और रुपिंदर सिंह कुन्नर जो कि उस समय के विधायक गुरमीत सिंह कुन्नर के बेटे हैं, कांग्रेस के प्रत्याशी हैं, वो 10वें राउंड के बाद की स्थिति अभी यही है कि कांग्रेस के रुपिंदर सिंह कुन्नर करीब 5000 वोटों से आगे चल रहे हैं।
प्रतिष्ठा का चुनाव है, हालांकि जिसकी भी जीत होती है जिसकी हार होती है, उस जीत या हार का सरकार पर कोई प्रभाव पड़ने नहीं वाला। 199 सीटों पर वोटिंग पहले हो गई है, लेकिन उसके बाद उपचुनाव हुए। हमारे साथ सहयोगी लक्ष्मण जुड़ चुके हैं। लक्ष्मण, 10वें राउंड की स्थिति आप बता रहे हैं और 10वें राउंड की स्थिति तो यही कह रही है कि लगभग लगभग 5000 वोटों से मंत्री जी पीछे अभी चल रहे हैं। लक्ष्मण, क्या अपडेट है आपके पास? और
बिल्कुल आप जो कह रहा हूँ बिल्कुल सही बात है। जो अभी अगर हम देखें तो 11वां राउंड चल रहा है और उसका भी परिणाम आ गए हैं एक तरह से, तो लगातार जो है बढ़त बनी हुई है और कांग्रेस के जो प्रत्याशी है rupinder kunnar वो आगे चल रहे हैं।
हम्म हम्म
खास बात यह है कि देखिए, आपको ध्यान होगा इनको मंत्री बनाया गया था, मंत्री पद की बाकायदा शपथ दिलाई गई थी इनको, और उस वक्त ये सोचा गया था कि इस तरह से एक संदेश जाएगा, लेकिन मुझे लगता है अभी तक के अगर हम आंकड़ों को देखें, हालांकि देखिए अभी मतगणना कुछ बाकी है, लेकिन जिस तरह से बढ़त लगातार सुरेंद्र पाल टीटी पिछड़े हैं और rupinder kunnar की बढ़त लगातार बनी हुई है।
हम्म हम्म
खास बात यह है कि ये माना जा रहा था कि जो शुरुआती 5-6 राउंड है वहां पर भाजपा एक बार आगे रहेगी, लेकिन वैसा नहीं हुआ। केवल एक राउंड को छोड़ दें तो लगातार सुरेंद्र पाल टीटी पिछड़े।
हम्म
मुझे लगता है कि अब भाजपा के जो नेता हैं कहीं ना कहीं थोड़ा सा परेशान है, लेकिन फिर भी जैसा राजनीति में होता है एक बार फाइनल राउंड ना आ जाए, लेकिन ये निश्चित बात है कि मंत्री जी लगातार पिछड़ रहे हैं और भाजपा के नेताओं ने उम्मीद भी अब थोड़ी थोड़ी जो है उनकी मध्यम पड़ने लगी है।
हम्म
तो मुझे लगता है कि निश्चित तौर पर देखिए इस चुनाव के परिणाम पर बहुत कुछ डिस्कशन होगा, भले ही फर्क ना पड़े, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सरकार जिस तरह से चल रही है, लेकिन मुझे लगता है कि लोकसभा चुनाव से पहले यदि यहाँ पर जिस तरह के अभी तक के परिणाम आए हैं, जितनी मतगणना हुई है 11वें राउंड तक, वहां से लगता है कि भाजपा नेताओं की मुसीबतें बढ़ सकती हैं।
हम्म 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 जी लक्ष्मण, ये बताइए, क्योंकि अब ठीक आप कह रहे हैं प्रतिष्ठा का चुनाव ज्यादा है, लेकिन इस प्रतिष्ठा के चुनाव में दोनों ही और चैलेंजेस थे। अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस के लिए भी एक तरीके का लिटमस टेस्ट ये है, और भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो जीतने के बाद में, सरकार बनाने के बाद में पहला चुनाव, और अगर हारते हैं तो फिर सोचना भी होगा, क्योंकि आगे लोकसभा चुनावों की रणनीति को लेकर प्रधानमंत्री लगातार निर्देश देते रहते हैं, तो एक चिंतन भी होगा। हालांकि इंतजार अभी हम कर रहे हैं पूरी तरह से एक स्पष्ट नतीजे का, लेकिन आप दोनों ही और चैलेंजेस हैं। लिटमस टेस्ट कांग्रेस के लिए तो दूसरी ओर भाजपा के लिए भी पहला परीक्षा एक तरीके का।
बिल्कुल बिल्कुल आपने बेहद महत्वपूर्ण बात कही है कि दोनों तरफ चैलेंजेस है और लोकसभा चुनाव से पहले, और ये माना जाता है अभी जो भाजपा, जिसे अगर हम कहें बहुत सामान्य शब्दों में कि ऐसा पीरियड है कांग्रेस का जब हनीमून पीरियड सरकार का कहिएगा कि जब सरकार बनी हो, बुके लिए जा रहे हो, उस वक्त अगर इस तरह का परिणाम आएगा तो स्वाभाविक तौर पर कांग्रेस से घेरने की कोशिश करेगी और कांग्रेस के लिए भी लिटमस टेस्ट था।
हम्म
इसीलिए आप देखें गोविंद डोटासरा, अशोक गहलोत, सचिन पायलट, तीनों ने सभा की। तो भाजपा की तरफ से आप देखिए, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा गए, डिप्टी सीएम जो है diyakumari वो वहां पर गई, रोड शो किया गया, चंद्रशेखर जी से लेकर तमाम जो नेता संगठन के जो बहुत बड़े रणनीतिकार हैं वो वहां पर पहुंचे थे।
जी। हम्म हम्म हम्म
तो मुझे लगता है आप ठीक कह रही हैं और बहुत महत्वपूर्ण बात कह रही है कि लोकसभा चुनाव से पहले और जबकि सरकार नई नई बनी हो, यदि ऐसा होता है जहां अब तक के जो परिणाम आए हैं उस हिसाब से अगर आगे हम देखें तो स्वाभाविक तौर पर भाजपा के लिए टेंशन की स्थिति होगी।
हम्म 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 हम्म
कांग्रेस इसे खूब बुनाएगी, क्योंकि जिस तरह से गोविंद डोटासरा लगातार बोल रहे हैं कि टीटी बचाओ आंदोलन चला रखा है भाजपा ने, तो यदि परिणाम वैसे ही रहते हैं जैसे अब तक नजर आ रहे हैं तो स्वाभाविक तौर पर जो आप कह रही है बेहद महत्वपूर्ण स्थिति होगी, भले ही फर्क ना पड़े लेकिन प्रतिष्ठा पर दोनों ही दलों के लिए महत्वपूर्ण है।
हम्म जी। लक्ष्मण, आप नजर बनाए रखिए, अपडेट आपसे लेते रहेंगे। शुक्रिया फिलहाल। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक बार फिर से बात करते हैं श्रीकरणपुर विधानसभा चुनावों की रण की। तो 14 राउंड पूरे हो चुके हैं, कांग्रेस 8500 वोट से आगे बढ़ चुकी है। कुछ देर पहले जानकारी दी 11वें राउंड की 5000 वोट लगभग थे, लेकिन आप ये जो वोट आगे बढ़ने का जो अंतर है वो 8500 हो चुका है। 8500 वोट से आगे है। पीसीसी चीफ डोटासरा ने इस पर कहा कि भाजपा ने आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई, भाजपा ने अपने प्रत्याशी को मंत्री बनाया, चुनाव आयोग भी शांत रहा, लेकिन जनता शांत नहीं रही। प्रतिक्रियाएं आने लगी है और प्रतिक्रियाएं आई है पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा की। भाजपा ने आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई क्योंकि जब surendrapal singh tt को मंत्री बनाया गया था तब उन्होंने चुनाव आयोग से शिकायत भी की थी। वो और सीएम लोढ़ा दोनों पहुंचे थे, चुनाव आयोग से शिकायत भी की थी और शिकायत में उन्होंने कहा था कि ये आचार संहिता का उल्लंघन है। लेकिन 14 राउंड पूरे हो गए हैं। लगातार first india पर सबसे पहले रुझान आप देख रहे हैं सुबह से ही, हर एक राउंड के बाद में। हालांकि पहला जो राउंड था उस पे भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी आगे चल रहे थे, surendrapal singh tt उस समय आगे थे, लेकिन उस एक राउंड को छोड़कर लगातार कांग्रेस के rupinder kunnar बढ़त बनाए हुए हैं। एक राउंड, दो राउंड, तीन राउंड, इस तरह से 14 राउंड पूरे हो चुके हैं। कांग्रेस अभी 8500 वोट से आगे चल रही है और जो तस्वीर है अब ये मानकर हम चल सकते हैं कि लगभग लगभग ये तस्वीर अब स्पष्ट हो गई है, क्योंकि अब कुछ चंद राउंड बचे हैं और चंद राउंडों में इतने बड़े अंतर को कवर कर पाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं लगता। और ऐसे में 14 राउंड पूरे होने पर कांग्रेस 8500 वोट से आगे है। इस पर प्रतिक्रियाएं अब आने लगी है। पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा जो शिकायत कर रहे थे चुनाव आयोग से इस बात की, उन्होंने चुनाव आयोग भी इस मामले को पहुंचाया, मुख्य निर्वाचन अधिकारी और गंगानगर कलेक्टर को शिकायत भी भेजी। हालांकि बीजेपी ने पलटवार भी उस समय किया था, लेकिन अभी उनकी प्रतिक्रिया आई है। उन्होंने कहा कि भाजपा ने आचार संहिता की धज्जियां उड़ाई, लेकिन जनता ने जवाब दिया है। अभी इंतजार थोड़ा और कर लेते हैं नतीजे आने का।